हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chambal fertiliser and chemical limited के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसके शेयर प्राइस पे लगभग 16 परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली और लगातार दो दिन से ये स्टॉक अपने नए बावन वीक का जो हाई बनाया जा रहा है उसको लगातार तोड़ते हुए नज़र आ रही है। तो चलिए यहाँ पे मैं बोल क्यों रहा हूँ कि इसे मत खरीदना, पछताओगे, सारा चीज़ें आपको बताऊँगा, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहूँगा। दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में Chambal fertiliser and chemical limited का शेयर प्राइस तीन सौ छिहत्तर रुपये पे ओपन होकर तीन सौ सत्तर रुपये तीस पैसे का लो बनाया था। उसके बाद एक बड़ी तेज़ी देखने को मिली और चार सौ इक्यावन रुपये तक का हाई हमें देखने को मिला। ये इसका नया बावन वीक का हाई है और बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। फाइनली चार सौ चौंतीस रुपये सत्तर पैसे पे क्लोजिंग हुई थी और पंद्रह दशमलव छः छः परसेंट की इंट्राडे में हमें ग्रोथ देखने को मिली थी। तो दोस्तों जो नहीं जानते हो उनको बता दूं कि ये जो कंपनी है, जो खेत में जो यूरिया यूज़ होता है वो बनाने वाली कंपनी है और इसका जो प्रोडक्ट बनाती है, जो यूरिया है, डीएपी है, ये सारा चीज़ें बनाती है। मतलब खेत में जो यूज़ होने वाली है, जो खातू वगैरह होते हैं, छत्तीसगढ़ में इसको खातू बोलते हैं, तो एग्रीकल्चर में जितना भी जो यूरिया वगैरह यूज़ होता है वो सारा चीज़ें ये प्रोडक्ट बनाती है। तो यहाँ पे एक अच्छी कंपनी है और जिस तरह से भी मानसून का जो समय चल रहा है उसमें इसमें तेज़ी बननी है ही, ये पहले से था लेकिन अब यहाँ पे बड़ी तेज़ी आज हमें देखने को मिली। दोस्तों इस स्टॉक ने ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। पिछले वन वीक में ये स्टॉक 27 परसेंट तक भाग चुका है और पिछले एक साल में एक सौ अंठावन परसेंट का बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। पाँच साल में छः सौ उनतीस परसेंट का बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। तो रिटर्न के मामले में नंबर वन है, ज़बरदस्त रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। और ये एक अट्ठारह हज़ार बयासी करोड़ की एक मिड कैप कंपनी है और कंपनी के डेट की बात करूं तो तीन हज़ार आठ सौ छियासठ करोड़ का कंपनी के पास डेट है और इनके पास कैश है 907 करोड़ का कंपनी के पास कैश है। और यहाँ पे कंपनी के पास डेट है। इस प्रकार की जो कंपनी होती है, इनके जो मशीन होते हैं वो बहुत मशीनरी जो यूज़ होते हैं तो ये सब कॉस्टली होते हैं, तो यहाँ पे डेट चलता है इतना। और इनके पास एसेट भी है दस हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ का। तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि कंपनी का कारोबार बढ़िया चल रहा है, सेल्स बढ़िया चल रहा है, कंपनी प्रॉफिट कमा रही है और लगातार यहाँ पे जो है इनके डेट भी हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे मैं सेल्स की बात करूँ तो हमारे पास नाइन क्वार्टर्स के जो सेल्स है वो लगातार हमें यहाँ पे दिख रहे हैं और लास्ट क्वार्टर में इनके सेल्स में बड़ा ग्रोथ देखने को मिला था और अच्छा खासा हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है ग्रोथ देखने को मिला था।
अब यहाँ पे मैं नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो क्वार्टरली यहाँ पे नाइन क्वार्टर्स के हमारे पास जो है नेट प्रॉफिट अवेलेबल है और मार्च 2020 के बाद लगातार इनके जो नेट प्रॉफिट में उसे ग्रोथ देखने को मिला है। भले यहाँ पे लास्ट क्वार्टर में हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट देखने को मिल रही हो, लेकिन अगर मैं इसकी कंपेरिजन करता हूँ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट हमें यहाँ पे देखने को मिला है। तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, बढ़िया कारोबार चल रहा है और यहाँ पे कंपनी का प्रमोटर्स का होल्डिंग भी बढ़िया है और उसको बरकरार रखा है। साठ दशमलव तीन आठ परसेंट जो इनका होल्डिंग्स है उसको बना के रखे हैं, पब्लिक ने भी कांस्टेंट रखा है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर लगातार अपने होल्डिंग्स को बढ़ा रहे हैं दोस्तों, लगातार बढ़ते हुए नज़र आ रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे देखिए, प्रमोटर्स का जो होल्डिंग जो गिरवी रखा हुआ था उसको लगातार कम करते हुए नज़र आ रही है। मैं आपको आगे और भी डिटेल में दिखाता हूँ। ये प्रमोटर्स का होल्डिंग है, जो इनका जो प्रमोटर्स का होल्डिंग जो गिरवी रखा था उसको लगातार अपने जो गिरवी होल्डिंग्स है उसको लगातार कम करते जा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। और यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 8 अक्टूबर को हायर डिलीवरी क्वांटिटी देखने को मिला था, 3.5 गुना ज़्यादा डिलीवरी उठाया गया था और हायर ट्रेड क्वांटिटी भी हमें देखने को मिला था लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। और इसके अलावा इस स्टॉक ने जो है इनके बावन वीक का हाई था, एक मिनट मैं पहले आपको सात तारीख का डेटा दिखाता हूँ। देखिए सात तारीख को इसका बावन वीक का हाई तीन सौ अंठावन रुपये सत्तर पैसे था और इसने हाई बनाते हुए तीन सौ पचहत्तर रुपये पे क्लोजिंग दिया था। उसके बाद आठ तारीख की डेटा आपको दिखा देता हूँ। आठ तारीख को अब इसका नया जो हाई था थ्री एट्टी एट था, अब इसने इसको भी तोड़ दिया, मतलब लगातार दो दिन से यहाँ पे अपने बावन वीक के हाई को तोड़ते हुए नज़र आ रही है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप प्राइस देख रहे हैं चार सौ इक्यावन रुपये का, ये इसके एक साल का भी हाई है, पाँच साल का भी हाई है और ऑल टाइम भी हाई है। अब अगर मैं इन्वेस्टमेंट के लिए चेकलिस्ट की बात करूँ तो इसका जो करंट वैल्यू है इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, अभी भी आपको सही प्राइस पे मिल रहा है वैल्यूएशन के हिसाब से। एफडी से अच्छा रिटर्न भी देती है, डिविडेंड भी देती कंपनी अच्छा खासा। और यहाँ पे एक चीज़ है जि, जिस वजह से मैंने आपको बोला था इसे अभी मत खरीदना, अच्छा स्टॉक है, जब करेक्शन हो तब खरीदना। अभी आप खरीदते हैं, कल गिरावट होती है, करेक्शन होती है, तो ऊपर के लेवल पे आप फंस सकते हैं, बहुत ज़्यादा ओवरबॉट जोन पे है तो आप अभी इस पे एंट्री ना ले, थोड़ी सी करेक्शन होती है तब आपको इसमें एंट्री लेना चाहिए। और वैसे तो A S M G S M list में बिल्कुल भी नहीं है स्टॉक, तो अच्छा है। तो चलिए यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो यार, मैं आपके लिए वीडियो लाते रहूँगा। मिलता हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.